तो दोस्तों, मकान हर एक की ज़रूरत है और मकान लेते हुए या मकान लेने के बाद हमें कुछ चीज़ों की सावधानी और कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए। आपने देखा होगा कई लोग मकान लेने के बाद परेशान हो जाते हैं। ऐसे कौन से तीन तरह के मकान हैं जिनमें आपको भूल कर भी नहीं जाना चाहिए, ये मैं आपको पूरी विस्तार में चर्चा बताने वाला हूँ। मकान तो वैसे कई तरह के हैं, पर इन तीन तरह को आपने सबसे पहले जांच लेना है कि आप जिस जगह मकान लेने जा रहे हैं क्या वो इस तरह की कंडीशंस में तो नहीं है। अगर है तो आपको पहले से ही सावधान हो जाना है, क्योंकि आज की ये जानकारी आपकी इस बड़ी गलती होने को बचाएगी और आपके जीवन को भी सुखमय बनाएगी। तो दोस्तों, सबसे पहले हम समझते हैं मकान है क्या। मकान देखिए शनि से देखा जाता है, यानी कि शनि और राहु, क्योंकि अगर दीवारें शनि हैं तो जो छत होती है वो राहु होती है। और इसी तरीके से जो मकान होता है वो मकान भी किस्म यानी कि टाइप, टाइप के अकॉर्डिंग होता है कि आपका मकान किस टाइप का है। अगर आप लोगों को आपने देखा होगा कि नहीं जी हम इस दिशा का मकान नहीं लेना चाहते हैं, हमें ये दिशा का मकान चाहिए, पर कई बार आपने ये भी देखा होगा कि अच्छी से अच्छी दिशा को लेने के बावजूद भी घर में परेशानियां आती हैं। अब ये परेशानियां क्या होती हैं? परेशानियां या ये ऐसी हो सकती हैं कि घर में परिवार में आपसी कलेश वगैरह शुरू हो जाए, घर में कोई लंबी बीमारी वगैरह आनी शुरू हो जाए, घर में ऐसी बीमारियां हो जो कि दिमागी रूप से हों लोगों को। कई बार आपने देखा होगा कुछ घर ऐसे होते हैं जहां पर मेंटली रिटार्डेड लोग रहते हैं, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स जिनमें होते हैं, दिमागी परेशानियों वाले लोग होते हैं, किसी को पैरालिटिक अटैक्स भी होते हैं। और कई बार तो ऐसे घर भी होते हैं कि परिवार तो पूरा भरा हुआ था, पर एक समय ऐसा आया कि एक बाय एक, वन बाय वन लोगों की मृत्यु होना शुरू हो गई, चाहे वो मृत्यु किसी तरह से आकस्मिक घटना की वजह से होना हो, शुरू हुई हो, या किसी एक्सीडेंट या बीमारी के कारण हुई हो, या फिर उस घर में किसी लोगों ने सुसाइड किया हो और बाद में बाकी के लोग सारे के सारे कोर्ट कचहरी के झंझट में फंस गए। ये घटनाएं अक्सर होती हैं क्योंकि हमने ये नहीं समझा कि ये मकान क्या हमारे लिए सही है कि नहीं है। देखिए, लाल किताब के रूल के अकॉर्डिंग पचासों तरह की ऐसी कंडीशंस बताई गई हैं जिनको देखना ज़रूरी होता है। एक नॉर्मल सी कंडीशन होती है कि आपको अपने आप से पता लग जाता है कि ये मकान आपके लिए सही है कि नहीं। वो सिंपल ये है कि आप उस मकान में या उस ज़मीन पर जाइए और आप वहाँ पर देखिए, खड़े होकर महसूस करिए कि आपको कैसी वाइब्रेशंस मिल रही हैं। ये सबसे बढ़िया एक जांचने का पैमाना होता है कि आप अपने खुद से इस मन से आप ये जांच सकते हैं कि वो ज़मीन या फिर वो घर कैसा है। क्योंकि आपने देखा होगा कई बार आप रिश्तेदारी में भी जाते हैं, कई बार आप किसी के घर भी जाते हैं या कुछ भी, आपने कई बार ये नोटिस किया होगा कि घर में घुसते ही एक अजीब सी नेगेटिविटी आती है, एक अजीब सी स्मेल आ रही होती है। घर में घुसते ही आपका मन घबराना शुरू हो जाता है, घर में घुसते ही, एंटर करते ही ऐसा लगता है कि यार यहाँ से निकलो, ये मतलब मन को आपके खुशी ना देने वाला मकान।
तो ऐसी ही कंडीशंस होती हैं अगर आप कहीं गलत दिशा के मकान में चले जाओ या फिर गलत टाइप के मकान में चले जाओ। अब ये टाइप कैसी होती है, या तो टी पॉइंट होता है, टी यानी कि जो टक्कर होती है, ऐसे मकान बने हुए हैं, सामने से गली आ रही है, बस ये टी पॉइंट बन गया। अब कई बार मकान ऐसा होता है कि लास्ट वाला मकान होता है, उसके आगे गली बंद होती है, यानी कि गली बंद, ऐसे मकान भी होते हैं। कई मकान तो ऐसे होते हैं जैसे मकान की अगर हम चतुर्भुज की बात करें, स्क्वायर या फिर रेक्टेंगल शेप की बात करें, तो वो ना होकर कोई एक हिस्सा किसी बाजू वाले मकान ने दबाया होता है या फिर वो कटा होता है, आड़ा तिरछा, कहीं ना कहीं ये एक यू जो इर्रेगुलर शेप होती है, ये भी आपकी किस्मत को उसी प्रकार की शेप देती है, क्योंकि आप अपने जीवन का आधे से ज़्यादा हिस्सा उस घर में बिताते हो और वो व्यक्ति जो काम कर रहा है वो तो देखिए कितना समय बिताता है, घर के लोग भी हैं, बच्चे भी हैं, सब लोग हैं, तो इन सभी के ऊपर उस घर की नेगेटिव और पॉजिटिव एनर्जी का असर पड़ता है। आपने देखा होगा कई बार बहुत छोटा सा घर होता है, गांव वगैरह में होता है, या फिर जिनके पास पैसा नहीं है उनके पास बहुत छोटा सा घर है, गरीब एक तरह से हम कहें या फिर मध्यम वर्ग के लोग होते हैं, पर छोटा सा घर होता है, पर परिवार फलता फूलता है, बच्चे भी उनके तरक्कियां कर जाते हैं। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि उस मकान की वाइब्रेशंस और उस मकान की जो पॉजिटिव एनर्जी होती है उस घर को पनपने में मदद करती है, उस घर की सुख सुविधाओं को बढ़ाने में मदद करती है, उस घर की किस्मत को बढ़ाती है जो लोग उसमें रह रहे होते हैं। पर आपने इतना खर्चा करके, इतना सब कुछ करने के बावजूद भी प्रॉपर आपने सब कुछ कर लिया, वास्तु देख लिया, ये कर लिया, वो कर लिया, पर उसके बाद भी परेशानियाँ। क्यों ये परेशानियाँ हैं? कभी आपने सोचा है इतनी परेशानियाँ इतना खर्चा करने के बाद भी हैं, तो ऐसे मकान का क्या फ़ायदा? आज आपको देखिए, मैं आपको सिर्फ और सिर्फ अभी ऐसे तीन पॉइंट्स बताने वाला हूँ। वही तीन पॉइंट्स अगर आपने सबसे पहले ध्यान रख लिए, क्योंकि ये प्राइमरी इवैल्यूएशन है आपके मकान लेते वक्त की। आप चाहे ज़मीन लो, चाहे मकान लो, कुछ भी लो, पर देखिए ये मकान कौन ले कौन ना ले, ये इसकी वीडियोस मैं पहले ही बना चुका हूँ। अगर आप उनको देखना चाहें तो मेरे चैनल पर हैं, आप सर्च कर सकते हैं मकान कौन बनाए कौन ना बनाए, किस उम्र में मकान बनाना चाहिए, कौन सी दिशा का मकान, ये सब सारी सारी जानकारियाँ मैं दे चुका हूँ। पर आज आपको आगे के और ये प्राइमरी स्टेप के बारे में बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं टी पॉइंट की, जिसे टी पॉइंट यानी कि सामने आपको गली में मकान दिख रहे हैं और उन मकानों को जाने का एक रास्ता है और वो सिर्फ वही रास्ता बस उन्हीं मकानों तक जा रहा है, उसके आगे वो रास्ता नहीं है। यानी कि जो भी आएगा वो उसी रास्ते से आएगा और जाकर और टी पॉइंट पर जो मकान सबसे पहले पड़ रहा होगा उस मकान के लोगों की आप स्थिति देख लेना। हो सकता है कि उनकी स्थिति कम या ज़्यादा रूप में ख़राब हो, पर वो लोग सबसे ज़्यादा परेशान होते हैं।
बहुत से ऐसे लोग हैं जो कांटेक्ट करते हैं, जो लोग मुझे बताते हैं कि हमारे घर में ये दिक्कतें हैं। अब दिक्कतें क्या होती हैं? घर में बीमारी ना जाना, घर से पैसे की एक दिक्कतें हमेशा खड़ी रहना, घर में किसी न किसी प्रकार की दरिद्रता या फिर कोर्ट कचहरी के झंझटों में फंसे रहना। ऐसे लोग तरक्की तो करना चाहते हैं, पर ऐसा लगता है कि इनके पैरों में किसी ने बेड़ियाँ बांध दी हैं और ये आगे बढ़ना तो चाहते हैं, पुरजोर कोशिश करते हैं, पर छटपटा के ही रह जाते हैं। बच्चे तरक्की नहीं कर पाते हैं, बच्चे कहीं ना कहीं एक दूसरे से अलग एक मेंटालिटी वाले होते हैं, यानी कि माता पिता समझाते रह जाते हैं, पर बच्चे कहीं ना कहीं अपनी मर्ज़ी के चलने वाले होते हैं। अब ये कंडीशंस क्यों ऐसी बनती हैं, इसका लॉजिक और रीज़न समझिए। आप एक बात समझिए कि एक रास्ता है, उस रास्ते से कुछ भी आए, चाहे अच्छा आए चाहे ख़राब आए, क्योंकि सड़क है और सड़क से तो कुछ भी आ सकता है। यहाँ से बद बलाएँ, यानी कि जो बलाएँ बद होती हैं, और अच्छी हवाएं, ख़राब हवाएं, कुछ भी किसी भी तरह की एनर्जीज होती हैं, यानी कि नेगेटिव एनर्जी, नकारात्मक ऊर्जाएं या फिर किसी तरह की बुरी शक्तियाँ, सब की सब आएंगी और इसी रास्ते से आएंगी जो रास्ता टी पॉइंट का है, और सबसे पहले वहीं टकराएंगी और वहीं घुसेंगी जो सबसे पहला मकान पड़ता है, यानी कि टी पॉइंट का रास्ता। अब ये समझ लीजिए, ये टी पॉइंट हुआ और टी पॉइंट पे जो पहला मकान पड़ा, ये मान लीजिए टी पॉइंट पे बिल्कुल ये पहला मकान है, तो यही सबसे पहले प्रभावित होगा। अब ये मकान के लोग हर तरह से परेशानियां झेलेंगे। आपने नोटिस भी किया होगा, बहुत से लोग ऐसे होंगे जो आप जिनको जानते हो, और यही चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपके पास पैसा कम है, आपने एडजस्टमेंट की कि आपने टी पॉइंट का मकान ले लिया, कभी ऐसा मकान मत लीजिए। हाँ, कई बार क्या होता है कि मकान तो आपने सही लिया पर बाद में वो बंद हो गया, हो सकता है एक रास्ता था वो बंद हो गया, पर ये चीज़ें आपको पहले देखनी है कि कल के दिन ये रास्ते बंद ना हो, किसी प्रकार से मेरा मकान एंड का ना बन जाए, किसी प्रकार मेरा मकान गली बंद का ना बन जाए, किसी प्रकार मेरा मकान टी पॉइंट का ना बन जाए। इस तरह से नहीं लेना चाहिए। और जहाँ पर भी तिराहा पड़ता है, ये तिराहा बोला जाता है एक तरह से, तिराहा, चौराहा, दोराहा, ये रास्ते होते हैं, क्योंकि इन सभी रास्तों से कुछ ना कुछ एनर्जीज कनेक्ट होती हैं। क्यों आपको कहा जाता है कि आप ये चीज़ें ले जाके चौराहे पर फेंक कर आएँ? क्यों कहा जाता है? आपने कभी सोचा ये रास्ते जितने भी हैं ये कहीं ना कहीं ग्रहों से संबंध रखते हैं। तो तिराहे का एक मकान, टी पॉइंट का मकान भूल कर भी ना लें। अब दूसरा आ जाता है एंड पॉइंट, यानी कि मान लीजिए ये मकान इस तरह से सभी मकान एक लाइन में है और गली जा रही है और लास्ट वाले मकान है, बाबूजी रहते हैं लास्ट वाले मकान में, वो बाबूजी तो रहे नहीं किसी बात के। क्यों? क्योंकि वो लास्ट वाले मकान में रहते हैं। लास्ट वाला मकान आपकी किस्मत को ख़राब करता है, किस्मत को बंद करता है, बंद गली, बंद रास्ते। आपने ये सब क्यों कहावतें कही गई हैं, मेरे तो सब रास्ते ही बंद हो गए हैं, मेरी किस्मत बंद पड़ गई है, मेरा सब कुछ। हम वास्तु, मकान, इन सब चीज़ों को कई बार दरकिनार कर देते हैं, इन इम्पोर्टेंस को नहीं समझते हैं, क्योंकि हो सकता है कि उस समय हमारे सामने ऐसी कंडीशंस आ गई हों कि हमारे पास इतना पैसा नहीं है, जिस वजह से हमने थोड़ा कम गुंजाइश करके हमने लास्ट वाला मकान ले लिया। लास्ट वाला मकान कभी मत लीजिए, ये आपके परिवार की और आपकी सबकी उन्नति को रोक देगा। अगर बीमार है कोई व्यक्ति तो उस बीमारी से उबर नहीं पाएगा, किसी प्रकार के झंझटों में फंसा है तो उबर नहीं पाएगा, निकलने के रास्ते ही बंद हैं। तो इस तरह से इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है। अब हम बात करते हैं तीसरे उस टाइप के मकान की जिसे अंग भंग, यानी कि एक व्यक्ति शरीर में दो, उसके दो हाथ हैं, दो पैर हैं और एक, एक ही सिर होता है, आ, एक सिर से ज़्यादा <laughs> नहीं होते हैं, दशानन तो हर एक के अंदर है। पर यहाँ पर इसी तरीके से मकान को भी समझिए कि ये एक तरह से जीते जागते एक, एक आपके ग्रोथ करने वाले एक देव की ये भूमि है। इस भूमि में किसी भी तरह के कोई भी कटे फटे कोने नहीं होने चाहिए, क्योंकि आप कहीं पर भी कोई भी चीज़ चढ़ाते भी हैं, अगर आप देवी देवता को फल भी चढ़ाते हैं तो वो कहीं से खंडित ना हो, कहीं से टूटा ना हो। इस तरह से आपको ये तीसरा पॉइंट ध्यान रखना है। किसी भी तरह से किसी भी अंग का खराब होना, उस कोने का खराब होना, किसी हिस्से का दबा होना, किसी हिस्से का आपके नसीब में ना होना, ये राहु नेगेटिव को दर्शाता है और ऐसे राहु नेगेटिव वाले मकान में हमेशा दिक्कतें होती हैं। बाकी देखिए शेरमुखी, गौमुखी, ये सब मकान होते हैं। अभी धीरे धीरे ऐसी वीडियोस मैं पार्ट बाय पार्ट बना के आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा। हो सकता है कि ऐसी और वीडियोस भी आगे आएँ, आप जैसे जैसे क्वेश्चन करते जाएंगे उनको साथ लेके हम वीडियो बनाते जाएंगे। पर इस चीज़ का ध्यान रखना है, क्योंकि देखिए जब भी कोई भी अंग भंग होता है, एक व्यक्ति के अनुसार, एक जीते जागते पुरुष के अनुसार समझ लीजिए, पुरुष या महिला के अनुसार समझ लीजिए, जब कोई अंग भंग होता है किसी का तो वो राहु की कैटेगरी में आ जाता है। और जब भी राहु नेगेटिव हो या फिर सूर्य भी, अगर सूर्य नेगेटिव हो जाता है तो कोई हिस्सा शरीर का खराब हो जाता है या कट जाता है। तो यहाँ पर राहु का नेगेटिव होना और सूर्य का खराब होना ऐसे मकान को दर्शाता है। तो आपको ऐसे मकान नहीं लेने हैं। अगर मान लीजिए आपका कोई हिस्सा दब गया है, कोई हिस्सा कट गया है, तो उस हिस्से को आप किसी तरीके से सेपरेट कर दीजिए। सेपरेट कैसे कर सकते हैं? उस हिस्से में कोई कंस्ट्रक्शन नहीं होनी चाहिए। उस हिस्से में आपकी कोई भी, जैसे कोई लोग रास्ता निकाल देते हैं, कई लोग कुछ उस तरह को ओपन रखते हैं, कुछ भी वहाँ पर बागवानी कर देते हैं, कुछ भी कर देते हैं, तो इस हिस्से को मैनेज किया जाए।
अब ये तीन हिस, तीन चीज़ों को आपने समझ लिया। अब ये तीन प्राइमरी चीज़ें हैं, आप इनका अगर ध्यान रखोगे तो बहुत सी परेशानियों से बच जाओगे। क्योंकि देखिए, आपको जब परेशानियां, हर एक व्यक्ति है, ये एक नेचुरल टेंडेंसी है ह्यूमन की कि जब भी कोई परेशानी आती है तभी वो छटपटाता है। उससे पहले तो सब कुछ सही चल रहा होता है। सही कैसे चल रहा होता है कि आपने मकान लिया, मान लीजिए आपके शनि दसवें घर में है और आपने मकान लिया, पहले तो हो सकता है दो तीन साल आपको पता ही ना चले कि क्या तकलीफ़ आ रही है। फिर उसके बाद आपको तकलीफ़ें पता लगेंगी, वो लगेंगी आपकी आमदन पर चोट, आपके बिजनेस है, कामकाज है, फाइनेंशियली आप डाउन होते जाओगे। ये क्यों पता लगती हैं बाद में? क्योंकि आपने ये महसूस किया होगा जब भी चोट लगती है आपको, उस समय शरीर गरम गरम में हमको उस चोट का एहसास नहीं होता है, पर धीरे धीरे थोड़ी देर बाद हो सकता है पता लगे यार अब ये दर्द कर रहा है, अब यहाँ पर चोट, अच्छा चोट ज़्यादा लग गई है, उस समय तो पता ही नहीं लगा, गरम गरम था। इस तरह से जब भी हम कोई गलती करते हैं, उस गलती का असर कई बार उस समय हमें पता ही नहीं लगता है, क्योंकि हम उन परिस्थितियों में हो रहे होते हैं जहाँ पर हम इंजॉय कर रहे होते हैं, पर जब वो परिस्थितियाँ टाइट होना शुरू होती हैं तब हमें यकीन होता है कि हाँ यार गलती हो गई है, परेशानियाँ हो रही हैं, फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ रही है, ये मकान जब से लिया है तब से कोई दिक्कतें आ रही हैं। फिर वो इंसान अपने पिछले पन्ने जीवन के पलटना शुरू करता है कि अच्छा यहाँ से प्रॉब्लम आई थी। तो इस तरीके से कई लोग कहते हैं कि नहीं, हमने तो जब मकान लिया था हम तो दो तीन साल तो बहुत राइज किए, पर बाद में दिक्कत आ गई। ये बाद में दिक्कत क्यों आई? स्टार्टिंग में ही दिक्कत आ गई थी, पता नहीं लगता। इसी तरीके से शरीर में कोई बीमारी हो, अगर मान लीजिए पेट में बीमारी है तो आपको तब तक नहीं पता लगेगा जब तक वो आपको सिम्टम्स या फिर लक्षण देना ना शुरू कर दे। फिर आप भागते हो, अल्ट्रासाउंड करा लेते हैं। इसी तरीके से आपको ध्यान रखना है इन चीज़ों का, बाद में करने का कोई फ़ायदा नहीं है। हाँ, पहले ही गलती, यानी कि आपके सामने गड्ढा है और आपने जानबूझकर गड्ढे में पैर डाल दिया तो चोट तो लगेगी। हो सकता है चोट ठीक हो जाए पर चोट का निशान तो रहेगा ही रहेगा। तो इसी तरीके से अब मान लीजिए आप परिस्थितियों में उलझ चुके हो, कोई रास्ता ही नहीं है, पैसा ही नहीं है, निकलने कैसे इस मकान से, क्या करें, बिकता भी नहीं है, गले में मरा हुआ सांप मेरे टंग गया है, बहुत सी बातें होती हैं, इस तरह से लोग कहते हैं।
लाल किताब की सभी सामग्री अब आप मेरी WhatsApp Catalog पर आसानी से देख सकते हैं और आप अपने एड्रेस पर मंगवा भी सकते हैं।
तो अब हम क्या करें ऐसे मकानों को? देखिए, सबसे पहले तो हम कुछ, अब यहाँ पर उपायों की बात आती है, यानी कि अब बुखार आ गया तो अब दवाई तो खानी ही है, दवाई खाकर ही कुछ होगा। तो इस तरह से बुखार आ गया तो परेशानी आ रही है तो सिंपल दो तीन काम कर लीजिए। सबसे पहले तो उस मकान की चौखट के नीचे चांदी की तार डाल दीजिए। चांदी की तार, जैसा कि आप ये देख रहे हैं फोटो में, ऐसी चांदी की तार लीजिए और ये अपनी चौखट के नीचे डाल दीजिए। अगर फ्लैट वगैरह में है तो उस फ्लैट उसके नीचे आप कटिंग से करवा दीजिए, मशीन जो मिस्त्री लोग आते हैं वो कटिंग करके डाल देंगे, ऊपर से वाइट सीमेंट लगा देंगे, आप पता भी नहीं लगेगा। लोग कई बार कहते हैं कि नहीं जी हम नहीं कर पाएंगे, हम तो मार्बल लगा हुआ, बहुत महंगा मार्बल लगा हुआ है। तो अब आप सोचिए मार्बल की इतनी फ़िक्र है पर अपने जीवन की फ़िक्र नहीं होती है कई बार, तो फ़िक्र करिए, करने की ज़रूरत पड़ रही है अब। तो ये सोचिए। और इसके साथ साथ आपको अपने दरवाजे पर स्क्वायर पीस चांदी का एक तांबे का चिपका के रखिए। हनुमान जी की मूर्ति घर के अंदर या घर के बाहर, अगर टी पॉइंट पर हो तो भैया बाहर ही लगा लो, बहुत बढ़िया है आप लोगों के लिए। बाहर लगाइए और समय समय पर हनुमान जी को साफ़ करते जाइए, नमस्कार करते जाइए, आते जाते नमस्कार और प्रार्थना करते रहिए, समय समय पर साफ़ करते रहिए हनुमान जी को। ये नहीं कि टांग दिया और उसके बाद पूछ ही नहीं रहे हो, ये गलतियाँ मत करिए। घर में नॉन वेज, शराब, इन चीज़ों का परहेज़ करिए। जितना आप देखिए परहेज़ को फॉलो करेंगे उतने अच्छे इफेक्ट्स आएंगे। परिवार के सभी मेंबर्स थ्री मेटल ज़रूर पहन के रखिए, जिसमें सोना, चांदी और तांबा हो। अगर सोना नहीं अफोर्ड कर सकते तो पीतल ले लीजिए उसकी जगह, यानी कि कोई छल्ला, कोई कड़ा, कड़ा बनवा लीजिए, उसमें एक कील आप तांबे का लगवा लीजिए, एक कील आप उसमें ताम, तांबे का हो गया और एक कील आपका पीतल का हो गया। सोने की जगह पीतल कर लीजिए या फिर त्रिधातु का छल्ला पहनिए। जो घर की महिलाएं हैं वो अपने हाँ उंगलियों में चांदी का छल्ला पहन सकती हैं। ऐसा छल्ला पहन लें उसमें कोई डिज़ाइन हो, अगर डिज़ाइन गड्ढा वगैरह कोई कटिंग वगैरह कोई एनगार्विंग की हुई है तो वहाँ पर नेल पेंट भर लीजिए, थोड़ा सा लाल रंग उसमें रहना चाहिए, ये आपके लिए ज़रूरी है। और इसके साथ साथ घर में आपके चावल कुछ मात्रा में चांदी के डब्बे में, कोई चांदी की डिबिया ले लो, उसके अंदर भर के, नहीं है चांदी की डिबिया तो आप पॉलीथीन में या फिर सफ़ेद रंग के कपड़े में, मलमल में, उसमें लपेट कर उसमें कुछ चांदी का सिक्का या फिर चांदी की ईंट वगैरह डाल के बांध के इसे रखो। और ये आपके जब मान लो लगे कि अब ख़राब हो रहे हैं तो बदल लो। सोमवार का दिन आपके लिए सबसे बढ़िया है। तो दोस्तों इन जानकारियों को अपने साथ रखिए और ज़रूर आपको इनसे फ़ायदा होगा। लोगों को फ़ायदा हो रहा है क्योंकि वो इनिशिएशन करते हैं अपने उपाय के लिए, अपने उपाय के लिए प्रयासरत रहते हैं। तो आपको भी इन फैक्टर्स पर नज़र रखनी है। हमारे इर्द गिर्द जो भी चीज़ें हैं वो सब इर्रेलेवेंट नहीं है, उनका कुछ ना कुछ आपके साथ संबंध है और उसी संबंध को अगर आप सही ढंग से चैनलाइज करके उनको प्रॉपर वे में मैनेज कर लो तो परेशानियां कभी आती ही नहीं हैं। तो दोस्तों और भी ऐसी बेहतरीन जानकारियों के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।